हेलो एवरीवन, आज हम बना रहे हैं bhune chane ki barfi. बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, एकदम besan ki barfi जैसा, लेकिन इसे घंटों भुनना नहीं है, बेसन की तरह समय की हमारी काफ़ी बचत हो जाती है। और एक किलो बर्फ़ी आप दो चम्मच घी में बना सकते हैं। इस तरह से भुना चना लेना है, ये किसी भी किराने दुकान पे आसानी से मिल जाता है और इसमें बहुत ही सोंधापन होता है। इस तरह से हाथ से मैश करेंगे तो इसका छिलका भी निकल जाएगा आसानी से। अगर छिलके वाला आप लेते हैं, नहीं तो बिना छिलके वाला भी भुना चना मिलता है, उसे आप ले लें। देखिए बहुत आसानी से निकल गया, इसे क्लीन कर लें। या फिर एक भुने चने की दाल आती है, उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसे फुटाना बोलते हैं। यहाँ मैंने इसे डेढ़ कप लिया है और इसका हम पाउडर बना लेंगे एकदम बारीक। जब पाउडर बन जाएगा, दिखने में तो लगेगा एकदम बारीक है, लेकिन इसे एक बार छान लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ना छोटे मोटे चने के जो टुकड़े हैं रह जाते हैं जो हमें पता नहीं चलता है, लेकिन जब हम बर्फ़ी बनाएंगे तो बाइट में अगर आएंगे तो बहुत बुरे लगते हैं, तो इसलिए इसे एक बार ज़रूर से छान लें। मैंने भी चने को बहुत बारीक पीसा है, लेकिन देखिए किस तरह से थोड़ा ये निकला है जो बाइट करने में बहुत ख़राब लगेगा। अब ये हमारा बिल्कुल बढ़िया सा तैयार हो गया है भुना चना का पाउडर। अब हम इसी जार में आधा कप बादाम लेंगे और एक कप चीनी लेना है और इसमें एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल दीजिए, या फिर इलायची के दाने डाल देंगे तो भी इसमें आराम से पीस जाएगा। यहाँ पर आप बादाम काजू भी ले सकते हैं जितनी मात्रा में लेना है, इससे स्वाद तो काफ़ी बढ़ जाता है। ऐसे ही देखिए बारीक सा पीस लीजिए और इस पाउडर को बेसन में डाल देंगे। फिर एक कप मिल्क पाउडर भी इसमें डाल दीजिए और अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक बहुत बढ़िया ये ना पाउडर तैयार हो गया है बर्फ़ी के लिए। आप चाहें तो इस तरह से बनाकर रख लीजिए और जब आपको बर्फ़ी बनानी है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए सारा पाउडर मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। थोड़ी बड़ी कढ़ाई लेनी होगी। फिर एक कप दूध आप लें और आधा कप दूध डालकर इसको मिलाएं। इसको ना थोड़ा थोड़ा दूध डालकर मिलाना है, एक डो जैसा तैयार हो जाना चाहिए, एक साथ दूध ना डालें पूरा। अभी देखिए मिक्स किया मैंने फिर से, बहुत ड्राई है तो जो बचा दूध है वो भी मैंने डाल दिया है। कच्चा दूध नहीं लेना है, उबला रहना चाहिए और वो ठंडा रहे, उसको मिलाएं। और देखिए ये मिलाने के बाद बिल्कुल एक डो जैसा तैयार हो गया है, है ना। अब क्या करना है, इसे हमें पकाना है। ऐसा मैं इसलिए कर रही हूँ जिससे बर्फ़ी एकदम सॉफ्ट बने, माउथ मेल्टिंग बने। अब इसमें दो चम्मच आप घी डाल दें। घी डालकर अब इसे मिलाएं, इससे बॉटम में जलेगा नहीं।
और मीडियम से लो फ्लेम पर पकाएं। अगर बॉटम में पकड़ता है तो पलटा से, चम्मच से इसे खुरच खुरच के निकालते रहें, जले ना, इस बात का आपको ध्यान रखना है। बस पाँच से छः मिनट लगेगा ये प्रोसेस करने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो जैसे जैसे ये मिक्सचर पकेगा चीनी मेल्ट होने लगता है। अब ये देखिए ये पतला दिख रहा है। पकाते रहिए मीडियम से लो फ्लेम पर। दो से तीन मिनट और लगेगा पकाने में। इसके बाद ये इस तरह से डो जैसा तैयार हो जाएगा। मैं एक चम्मच घी और डाल दे रही हूँ। अगर आप घी ज़्यादा खाना नहीं पसंद करते तो मत डालें, थोड़ी देर ऐसे ही पका लें और अच्छी तरह से मिला लेंगे हम। और थोड़ा सा और ड्राई कर लेना है। इसके बाद क्या करें आप ना, एक बार आपको लग रहा है कि ये डो जैसा तैयार हो गया है जमने की कंसिस्टेंसी में, तो इस तरह से थोड़ा सा चेक कर लें। ये देखिए जब इसे घुमाएंगे, गोल गोल करेंगे तो बिल्कुल भी हाथ में चिपक नहीं रहा है, एकदम आसानी से हो जा रहा है। काफ़ी गर्म है। तो अब हमारा टाइम हो गया है इसे सेट करने का। तो अब इसे हम कढ़ाई से निकाल कर और किसी भी ट्रे या प्लेट में इसे जमा लेंगे। तो हम प्लेट या ट्रे में थोड़ा घी लगा लेंगे, ग्रीस कर लेंगे ताकि ये चिपकेगा नहीं इसमें। और सारा जो डो है इसमें डाल देंगे। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, एकदम सोंधी सोंधी। और इस तरह से पूरा आपको फैला देना है। और इसके ऊपर आप चाहें तो कटे हुए ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं अपने मनपसंद अनुसार, या फिर अगर आपके पास चांदी वरक है तो उसे आप लगा लें। दिखने में बहुत सुंदर लगता है। besan ki barfi से कहीं ज़्यादा ये बनाना आसान है, उस वैसा ही टेस्ट आता है। इसमें घी कम लगता है, मेहनत कम लगती है, समय कम लगता है। और अब ये देखिए बर्फ़ी मैंने सेट कर दी है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा एकदम अच्छी तरह से तो इसे हम टुकड़ों में काट लेंगे। आप एक काम कर सकते हैं, आप इसे फ्रिज में रख देंगे, दो तीन घंटे में एकदम अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। इसके बाद आप काटेंगे तो बहुत ही सुंदर शेप आता है इसका और एकदम सॉफ्ट बनता है ये, बहुत ही सॉफ्ट, माउथ मेल्टिंग होता है। ये देखिए कितना सुंदर सा ये हमारा बर्फ़ी तैयार हुआ है। जब भी कोई त्यौहार हो या ऐसे ही मन कर दिया तो इसे आप झटपट बना सकते हैं। ये एक तरह से कम खर्च कम मेहनत में बनने वाली मिठाई है, तो ज़रूर अपने घर पे बनाएं और पसंद आती है रेसिपी तो कमेंट करके भी बताएं। अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर को भी ज़रूर शेयर करें इस रेसिपी को। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you, bye bye.